नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है हमारे चैनल में। aam aadmi party के मुखिया Arvind Kejriwal की तरफ से अब कुछ ऐसा ट्वीट किया गया है, इस तरह की बातें की गई हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जिससे दोबारा से बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं aam aadmi party पर, Arvind Kejriwal पर। दरअसल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए Arvind Kejriwal ने गुजरात चुनाव को लेकर कहा कि सूत्रों के मुताबिक IB की रिपोर्ट आई है कि गुजरात में आम आदमी की सरकार बनने जा रही है, आम आदमी को हराने के लिए दोनों पार्टियां एक हो गई हैं। तो यहां पर सवाल यह खड़ा होता है, Arvind Kejriwal, IB आखिरकार कौन सी IB? क्या आप इंटेलिजेंस ब्यूरो की बात कर रहे हैं? और अगर आप इंटेलिजेंस ब्यूरो की बात कर रहे हैं और अगर इंटेलिजेंस ब्यूरो गुजरात में यह सर्वे कर रहा है, ये रिपोर्ट अगर जो है लेकर के आ रहा है, तो फिर वो क्या Arvind Kejriwal को रिपोर्ट कर रहा है? क्या aam aadmi party को IB की रिपोर्टिंग हो चुकी है? आखिरकार ये कब हुआ ये तो नहीं बताया गया Arvind Kejriwal की तरफ से देश को। IB कब से दिल्ली सरकार को रिपोर्ट करने लगा? क्या आजकल IB केंद्र सरकार को छोड़ करके दिल्ली सरकार को रिपोर्ट कर रहा है, गृह मंत्रालय को छोड़ करके दिल्ली सरकार को रिपोर्ट कर रहा है? इसके बारे में कभी भी Arvind Kejriwal की तरफ से देश को नहीं बताया गया। तो यहां पर गुजरात में तरह तरह की जो बातें की जा रही हैं aam aadmi party की तरफ से, Arvind Kejriwal साफ तौर पर झूठ परोसने का काम वहां कर रहे हैं कि IB की रिपोर्ट आई है और IB उनको जाकर के रिपोर्ट दे रही है कि गुजरात में उनकी सरकार बनने वाली है। और aam aadmi party लगातार इस चीज को सोशल मीडिया पर पोस्ट कर रही है, manish sisodia इस चीज को रिट्वीट कर रहे हैं। वहीं आगे इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोलते हुए Arvind Kejriwal ने कहा कि गुजरात के लोगों को थोड़ा सा धक्का लगाना पड़ेगा क्योंकि रिपोर्ट आई है कि मात्र थोड़े से मार्जिन से, यानी कि थिन मार्जिन से aam aadmi party जीत रही है, तो आपको बहुमत से जिताने के लिए यहां पर धक्का लगाना पड़ेगा ताकि हम बहुमत से जीत पाएं। ये तमाम दावे किए जा रहे हैं Arvind Kejriwal की तरफ से, जिनके तथ्य बिल्कुल भी कभी भी पेश नहीं किए जाते aam aadmi party की तरफ से। साफ तौर पर जनता में आकर के बोल दिया जाता है कि गुजरात हम जीत रहे हैं, हमारे पास रिपोर्ट आई है, IB ने हमें रिपोर्ट दी है। लेकिन वो जो सूत्र आप बता रहे हैं, आखिरकार कौन से हैं वो आपके सूत्र? क्या वो IB आप जिसको बोल रहे हैं, क्या वो aam aadmi party की इंटरनल ब्रांच है, या फिर IB के नाम पर इतना ज्यादा झूठ दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal, जो कि एडमिनिस्ट्रेटर ऑफिसर रह चुके हैं, इस तरह का झूठ परोसने की अगर कोशिश की जा रही है, चुनाव को लेकर इस तरह की राजनीति की जा रही है, तो इसको लेकर तमाम सवाल भी उठेंगे जो सवाल लोगों की तरफ से उठाए जा रहे हैं।
वहीं बड़े बड़े दावे किए गए Arvind Kejriwal की तरफ से इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में। आगे बोला गया कि दोनों पार्टियां, चाहे BJP हो चाहे Congress हो, एक ही भाषा में मुझे गाली दे रहे हैं। तो ये तो पहले आप खुद पर लागू कीजिए। तमाम जो अलग अलग प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की जाती हैं aam aadmi party की तरफ से, एक तरफ संजय सिंह वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं, उसमें भी सेम स्क्रिप्ट रहती है, दूसरी तरफ Arvind Kejriwal जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं उसमें भी सेम स्क्रिप्ट रहती है। और आप तो भाषा की बात रहने ही दीजिए Arvind Kejriwal जी, पंजाब में जो ऑटो ड्राइवर वाली स्क्रिप्ट आपकी पार्टी ने लिखी थी, आपकी पीआर एजेंसी ने लिखी थी, उसका भांडाफोड़ हो चुका है गुजरात में कि किस तरह से वीडियो दिखा करके स्क्रिप्टेड तरीके से उस ऑटो ड्राइवर को, विक्रम दत्तानी को उठाया जाता है और ये वीडियो दिखाया जाता है कि आप इस तरह से जब केजरीवाल जी आएंगे, आपके पास माइक दिया जाएगा आपको, तो आप उनको आमंत्रित करेंगे कि आप हमारे घर पर आइए और आकर के जो है खाना खाइए। उस पर Arvind Kejriwal ने कोई जवाब नहीं दिया, क्योंकि वो खुद ऑटो ड्राइवर आकर के ये सब बयान दे रहा है मीडिया में कि मैं तो Modi का फैन हूं, मैं तो BJP समर्थक हूं, मैं क्यों बुलाऊंगा केजरीवाल को। हमारी यूनियन के एक भाई ने आकर के हमसे कहा था कि आप ऐसे ऐसे बोलेंगे जब आपके हाथ में माइक दिया जाएगा। उस पर Arvind Kejriwal कोई भी सफाई नहीं देते हैं, लेकिन लगातार आरोप BJP और Congress पर लगाते हैं। जब भ्रष्टाचार के आरोपों में लिप्त हो चुकी है aam aadmi party, तो सवाल तो उठाए जाएंगे विपक्ष की तरफ से। जैसे दिल्ली सरकार अभी aam aadmi party चला रही है, विपक्ष में भारतीय जनता पार्टी है, Congress इससे पहले वहां पर सत्ता थी, शीला दीक्षित की सरकार थी, तो उनको भी हक बनता है सवाल पूछने का। तो यहां पर Arvind Kejriwal को वो भाषा एक लगती है, लेकिन पंजाब में जो आपने मंच से बैठ करके बोला कि मेरे साथ ये भी चलेंगे और आपने एक और लीडर का नाम लिया कि आप तीन लीडर जाएंगे, सेम स्क्रिप्ट आपने गुजरात में बोली, सेम ही भाषा आपकी गुजरात में बोली गई कि मेरे साथ ये ये लीडर भी आएंगे और कुल मिलाकर हम तीन लीडर आएंगे। उसको लेकर के कुछ नहीं, उस समय भाषा नहीं दिखती Arvind Kejriwal को, लेकिन जब Congress और भारतीय जनता पार्टी उन पर आरोप लगा रही है, वो भाषा दिखाई देती है Arvind Kejriwal को। वहीं आगे बात की जाए तो Arvind Kejriwal ने इसमें और बड़ी बड़ी बातें की और कहा कि कुछ कुछ Congress से BJP में लोग आना चाहते हैं, लेकिन BJP उनको रोक रही है आने से। तो ये सारी आ, कहा जा रहा है कि ये सारी सीक्रेट मीटिंग हो रही है Congress और BJP की, लेकिन यहां पर दाद देनी होगी केजरीवाल की, जिस तरह से प्रवेश साहेब भी बोल चुके हैं, प्रवेश वर्मा जो सांसद है BJP के, कि Arvind Kejriwal एक एस्ट्रोलॉजर हैं, वो ज्योतिष हैं, वो सब जानते हैं कि क्या चल रहा है संसार में। सीक्रेट मीटिंग BJP Congress चल कर रही है, वो Arvind Kejriwal को पता है। उस मीटिंग में क्या डिसाइड होता है, Congress वाले क्या बोलते हैं, वो Arvind Kejriwal को पता है। BJP वाले उस बात का क्या कटाक्ष करते हैं, अपने से क्या सुझाव देते हैं, वो Arvind Kejriwal को पता है। IB कोई रिपोर्ट बनाता है, देश का इंटेलिजेंस ब्यूरो, वो Arvind Kejriwal को पता है। तो यहां पर फिर वो गुजरात चुनाव के लिए इतनी मेहनत क्यों कर रहे हैं अगर उनको पहले से पता है? रिपोर्ट तो आ चुकी है Arvind Kejriwal के मुताबिक कि गुजरात तो aam aadmi party जीत रही है, लेकिन सवाल यहां पर यह खड़ा होता है, जो कपिल मिश्रा लगातार सवाल उठा रहे हैं कि कहां पर हैं एक उम्मीदवार जो एक सीटें हैं विधानसभा में गुजरात। और अगर बात की जाए तो सीएम चेहरा आखिरकार कौन होगा? बार बार वहाँ बोला जा रहा है कि लोग चाहते हैं केजरीवाल की सरकार आए, लोग चाहते हैं केजरीवाल की सरकार आए, ये aam aadmi party की तरफ़ से बोला जा रहा है। तो क्या Arvind Kejriwal दिल्ली का मुख्यमंत्री पद छोड़कर गुजरात में चुनाव लड़ेंगे? और इसी बीच एक और खबर खुलकर के सामने आ रही है, manish sisodia उत्तर प्रदेश में जब चुनाव हुए थे उस समय भी manish sisodia की तरफ़ से कहा गया था, जब छठवें चरण का चुनाव चल रहा था, आखिरी दिन था प्रचार का, उस समय बड़ा दावा किया गया था manish sisodia की तरफ़ से कि UP में तो aam aadmi party की सरकार बन रही है। आगे सिसोदिया की तरफ़ से बोला गया था कि इस बार भारतीय जनता पार्टी का पत्ता साफ़ होता दिखाई दे रहा है, लेकिन उत्तर प्रदेश का क्या रिज़ल्ट रहा, सीटें आना तो दूर की बात है, कितनी सीटों पर जमानत जब्त हुई, ये यहाँ पर गिनने की नौबत आ पड़ी aam aadmi party को। वही हाल हुआ उत्तराखंड चुनाव में भी, वहाँ पर भी बड़ा प्रचार प्रसार किया गया था, वहाँ पर भी जमानत जब्त हुई aam aadmi party की। तो यहाँ पर गुजरात में चुनाव को लेकर के अगर बात की जाए तो aam aadmi party को लोग लगातार कह रहे हैं कि कितना झूठ परोसोगे। एक सोशल मीडिया यूजर ने तो यह लिख दिया कि जिस बात पर सबको हँसी आ जाए उस बात को बिना हंसे गंभीर चेहरा बनाकर कहना, बड़े से बड़े झूठे चेहरे पर बिना शिकन लाए कहना, यह Arvind Kejriwal में एक बहुत बड़ी कला है। लेकिन ये जो गुजरात के लिए बोला जा रहा है कि IB इनको रिपोर्ट दे रही है, इसको लेकर तमाम सोशल मीडिया पर अब लोग जो हैं वो सवाल पूछ रहे हैं Arvind Kejriwal को कि आखिरकार कितना झूठ बोला जाएगा। और कुछ दिन पहले कहते हैं कि राघव चड्ढा की गिरफ्तारी होने वाली है, राघव चड्ढा का नाम तो तब तक भारतीय जनता पार्टी ने भी नहीं लिया था। तो यानी कि खुद से ही सब बातें बोल दी जाती हैं Arvind Kejriwal की तरफ से, लेकिन अब तक एक भी बात का तथ्य सामने नहीं रखा गया है, एक भी बात का सबूत नहीं दिया गया है, एक भी बात का फैक्ट जनता में नहीं रखा गया है। सिर्फ खुद आकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और उसमें सीरियस मोड में बैठ करके कहते हैं कि IB की रिपोर्ट आई है और उनके मुताबिक गुजरात में aam aadmi party की सरकार बन रही है। अगर सरकार बन रही है, IB की रिपोर्ट आई है, आप उम्मीदवार बता दीजिए aam aadmi party के कौन कौन से हैं, आप मुख्यमंत्री बता दीजिए किसको मुख्यमंत्री पद पर उतारा जा रहा है। वहीं Arvind Kejriwal ने एक और बात कही कि Congress को वोट देना बेकार है। यही Arvind Kejriwal जब राजनीति में आ रहे थे उस समय इन्होंने अपने बच्चों की कसम खाकर कहा था हम किसी से गठबंधन नहीं करेंगे, और उसी Congress जिसको इतनी गालियाँ देकर के राजनीति में आए थे उसी के साथ आकर के पहली बार सरकार बनाई थी aam aadmi party ने। वहीं एक और चीज फिर से Arvind Kejriwal ने कही, उन्होंने बोला कि आज ऊपर वाले ने, भगवान ने विकल्प दिया है, यानी कि विकल्प किसको बोल रहे हैं वो, aam aadmi party को। लगातार जो कुछ दिन पहले उन्होंने बोला था कि भगवान कृष्ण ने उनको भेजा है, अब वो कह रहे हैं फिर से कि भगवान ने विकल्प के तौर पर aam aadmi party को भेजा है। तो यहाँ पर उस पर भी लोग सवाल उठा रहे हैं कि आखिरकार अगर भगवान से आपका डायरेक्ट कनेक्शन है तो फिर आप पर जो भ्रष्टाचार के इतने आरोप लग रहे हैं तो आप उसकी सफाई, उसका सबूत क्यों नहीं पेश कर देते जनता के सामने? सिर्फ बार बार ये बोलने देने से कि हम कट्टर ईमानदार हैं, हम कट्टर देशभक्त हैं, manish sisodia को मैं 22 साल से जानता हूं। 22 साल से जानने से क्या होता है? क्योंकि अगर बात की जाए, जो लोग आरोप लगा रहे हैं कि पिछले कुछ सालों पहले ही aam aadmi party सत्ता में आई और जितने भ्रष्टाचार के आरोप इस पर लग रहे हैं, सत्येंद्र जैन उसी मामले में ईडी की तरफ से इस समय बंद हैं, तिहाड़ जेल में बंद हैं। दो और विधायक वो दोषी करार दिए जा चुके हैं दंगा भड़काने के आरोप में। और अगर शराब घोटाले में कुछ नहीं हुआ तो वो दो शराब कारोबारियों को हिरासत में क्यों लिया गया, जिसको लेकर aam aadmi party में बौखलाहट साफ तौर पर दिखाई देती है। हिरासत में लिया जाता है शराब कारोबारियों को, जवाब देने सामने आती है aam aadmi party. तो अब ये जो गुजरात में कहा जा रहा है Arvind Kejriwal की तरफ से कि IB की रिपोर्ट के मुताबिक aam aadmi party की सरकार बन रही है, थिन मार्जिन से हम सरकार बना रहे हैं, IB इनको रिपोर्ट दे रही है, इसको लेकर आपकी क्या राय है? आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं कि रोज तमाम जो दावे किए जाते हैं Arvind Kejriwal की तरफ से, लेकिन एक भी सबूत पेश नहीं किया जाता, उसके रिगार्डिंग एक भी फैक्ट नहीं दिया जाता। इसको लेकर आपकी क्या राय है कि क्या गुजरात में aam aadmi party सच में सरकार बनाने जा रही है, जिसके ना तो उम्मीदवार उनको मिल पा रहे हैं और ना ही अब तक कोई सीएम कैंडिडेट देखने को मिल रहा है। इसको लेकर आपकी जो भी राय है आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।